नमस्कार दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे में आपका तह दिल से स्वागत है और आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे कली बाल की खास देखवाल के बारे में इस वीडियो को लास्ट तक देखें। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दू अगर आपने अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों हमारे यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे तुरंट सब्सक्राइब करें क्योंकि इस चैनल पर हम आपके लिए ऐसी ही इन्फॉर्मटव जानकारी वाले वीडियो रोज लेकर आते रहते हैं कली बाल ये सदाबार होते हैं देखने में अधिक सुन्दर लगते हैं लेकिन इनकी सही समय और अच्छे से देखभाल होती रही तो यह और भी सुन्दर हो सकते हैं लेकिन अगर आपको यह बाल पंसद नहीं तो और कली बालों को स्ट्रेट करवा सकती है, लेकिन एक खास बात का ध्यान रखें की एक सर्पट की सलाह से ही बालों की देखभाल करें। लेकिन एक परेशानी हमेशा आपके बालों में रहेगी बालों जैसे जैसे बाते हैं वैसे वैस। को शॉट हेयर लेयर में नहीं कटवाना चाहिए, बालों को हैड़ कट, स्लाइट कट ही करवाएं वस्लाइट कट लोग रखें. बालो पर मॉइस्टिराइज बनाए रखें और तुरंट बालों को सुखाने के लिए सीधे ड्राय का प्रयोग न करें. आपको पार्टी या किसी त्योहार पर तयार होने से पहले बालों को प्रेस करना पड़ेगा ब्लोड ड्राइकर यूज नहीं करना है आप छोटे बाल नहीं रख सकती हैं बालों को शेंपू करने के बाद लिविन कंडिशन लगाना चाहिए बेसन और दही का पेस्ट सपताह में दो बार घुंग्राले बालों पर जरूर लगाएं इससे बालों में मौश्चर वा मजबूती बन रहती है सेब का जूस वर रसको कंडिशन के साथ मिलाकर नहाते वक्त बालों में पांच मिनट तक रगे और ड्रायका इस्तेमाल करने से बचें उम्मीद करते हैं आपको ये जानकारी अच्छी लगी होगी अगर आपको ये वीडियो अन्फॉर्माटिव लगी हो तो इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ फेस्बुक और वाट्सप पर जैसी जगहों पर शेयर करन ना भूले और अगर आपके मन में इस वीडियो से रिलेटिट कोई भी सवाल या सुझाव चल रहा हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिख कर बताना ना भूले हम जल्द से जल्द जवाब देंगे और अगर आप इस चैनल पर नए है या अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल डंके की चोट पे सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब कर ले क्योंकि रोजाना हम आपक लिए ऐसी ही महत्वपूर्ण जानकारी वाले वीडियो लेकर आते रहते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों